Welcome to my channel ABROCKZZ Teams championship league का मैच हो रहा है डर्बी काउंटी वर्सेस बर्मिंघम के बीच। तीन घंटे पाँच मिनट के बाद तो बात करें मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। आज बहुत मैचेस हैं क्योंकि आज है वीकेंड, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि वीकेंड मैच के अंदर ये नहीं होता कि सारे मैच ही खेलने हैं, अगर जो रिस्की रहते हैं उनको स्किप कर दिया करो, क्योंकि आपके पास ऑप्शन होती है भाई। अभी एक पीएसएल लीग पड़ी है और उसके बाद इतने आईएसएल अभी होना है फुटबॉल का, और मैं क्रिकेट की भी इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि वो भी आप मैं भी कवर करता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर इस मैच की। तो यहाँ पे डर्बी काउंटी को मैं फेवर कर रहा हूँ। यार मेरे को लगता है मेरी एक मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि डर्बी काउंटी ने अगर हाफ टाइम से पहले गोल नहीं किया तो डर्बी काउंटी के हारने के चांसेस अस्सी परसेंट हो जाएंगे, इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा रिस्क लग रहा है। लेकिन क्या करूँ, बर्मिंघम का रेशियो देख रहे हो यार, रैंकिंग में ऊपर आने से क्या होता है जब आपके पास गोल मतलब ये होता है जी आर, जी आर मतलब गोल रेशियो, जब आपका लो है सामने वाली टीम से तब कहाँ से जीत जाओगे यार। मतलब मेरे को वही तो समझ नहीं आ रही कि मैं फेवर किसको करूँ, यहाँ तो मुश्किल ही यही है। लोग आपसे मैं पूछूंगा ना, आधी जनता बोलेगी बर्मिंघम जीतेगी, लेकिन हमारे कहने से कुछ नहीं होता। दो बार से ऑपोजिट ऑपोजिट टीम्स जीत रही हैं उल्टी सीधी लीग में, आपको पता होगा। सबसे पहले हम बात करें गोलकीपर की, यहाँ पे ले रहा हूँ नील को। नील को इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इसकी जगह एक प्लेयर खेलता था मातिजा, he was not playing, so मैं इसकी जगह दूसरा प्लेयर ले रहा हूँ। आगे से बात करें सी डेविस की, कर्टिस डेविस को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। Let's see कि कर्टिस डेविस कैसा खेलता है, एक्चुअली में नॉर्मल प्लेयर है। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, फॉर्सिथ। फॉर्सिथ को क्रेग फॉर्सिथ जो कि नॉर्मल प्लेयर है ये भी, लेकिन दोनों फर्स्ट एंड सेकंड डिफेंडर है। सी डेविस तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा मेन है। फॉर्सिथ को चाहो तो ड्रॉप वॉप कर सकते हो, लेकिन मैं आपको राय दूंगा मत ही करना, क्योंकि वो थर्ड डिफेंडिंग आज नहीं कर रहा, आज वो सेकंड डिफेंडिंग पे है। सी नेथन ब्राइन की बात करें, Nathan Bryan is normal player, team में लेना बहुत समझदारी की बात है। अगर आप इसको ड्रॉप करते हो I think आप एक सबसे अपनी लाइफ का सबसे बड़ा रिस्क, लाइफ का नहीं नॉर्मल अपने मैच का सबसे बड़ा रिस्क लोगे, इसमें लाइफ कहाँ से आ गई यार। एंड आगे से बात करें नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर है फेस्टी। I I want to tell कि फेस्टी ने लास्ट मैच खेला था, सब्स्टिट्यूशन भाई, सब्स्टिट्यूशन पे तैंतीस मिनट, मुझे समझ नहीं आया कि फिर Playing 11 इतना अच्छा खेला था ना ये प्लेयर, थर्टी थ्री मिनट्स आपको मतलब ऐसा बंदा नब्बे मिनट भी ना खेल पाए, ऐसी प्लेइंग थी, क्योंकि फोर्थ डिफेंडिंग पे था। प्लेयर फिट है, कोई इंजरी नहीं है, खेलेगा तो ज़रूर लेंगे, अगर तीन डिफेंडर खेलेंगे तो हमारे लिए और अच्छा होगा, फिर हम हमारे पास चॉइस होगी कोई एक्सटर्नल एक्स, एक्स्ट्रा मिडफील्डर लेने की। आगे से बात करते हैं नेक्स्ट प्लेयर की, देन यहाँ पर है गैरी गार्डनर। एक्चुअली एक मैच हुआ था लास्ट जो कि खेला गया था छब्बीस जनवरी को, जहाँ हालांकि तीन दिन हुए हैं उस बात को, दो तीन दिन, और उसमें इसने एक गोल किया था पीटीयू के खिलाफ, जबकि उस मैच में एक सब्स्टिट्यूशन था, और सब्स्टिट्यूशन गोल ग्रैंड लीग वालों के लिए बहुत नुकसानदायक होते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ स्मॉल लीग की, तो स्मॉल लीग में आपका कोई भी ओपोनेंट ऐसा नहीं होगा जो जी गार्डनर को एक सब्स्टिट्यूशन पे लेकर आए। आज खेलेगा तो सब लेंगे, नहीं खेलेगा तो को, अगर नहीं खेलेगा तो किसी की टीम में होगा नहीं, ठीक है। एंड एम बर्ड की बात करें तो यहाँ पर है मैक्स बर्ड। मैक्स बर्ड वैसे बहुत मतलब ठीक प्लेयर तो नहीं था, लेकिन लास्ट मैच में जो असिस्ट की थी ऐसा लग रहा है कि ग्रेट कमबैक हो गया इस प्लेयर का। So we have to take this player बिना किसी डर के। एंड आगे से बात करें सुंजिक की, मैं एक बात सोच के बड़ा दंग रह गया, इवान सुंजिक को बर्मिंघम टीम ने पेनल्टी दिलवा दी। ओ भाई साहब, मतलब पेनल्टी आई, पेनल्टी ले रहा है सुंजिक, और यहाँ तक हमें पता नहीं, मैं पेनल्टी टेकर कोई और कोई और समझता बैठता हूँ, तो मैं तो ड्रॉप नहीं करूँगा भाई, मैं तो चाहता तो इसको ले सकता था, लेकिन मैं लूँगा नहीं, मैं सुंजिक को ही लूँगा। भाई कौन जानता है पेनल्टी आएगी कि नहीं। कल के मैच में क्या हुआ, डिफेंडर कैप्टन था, गोल करके गया, आप लोग जीते। वही तो कह रहा हूँ, दिमाग से चलना पड़ता है। एंड आगे से बात करें लॉरेंस की, टॉम लॉरेंस है अपनी टीम का पेनल्टी टेकर, DER का पेनल्टी टेकर है लॉरेंस, जो कि एक स्ट्राइकर भी है, तो मेरे को इससे इसको कैप्टन रखने में कोई डर नहीं है। एंड काजिम, काजिम सब्स्टिट्यूट काफ़ी जल्दी होता है, आ, इसको लेना ज़रूर। एंड हॉगन की बात करें, और जो लोग बर्मिंघम को फेवर करेंगे आपके ओपोनेंट्स, उनका होगन कैप्टन भी हो सकता है, तो घबराने का नहीं। आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है Lawrence, vice captain C Kazim. ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।